प्रेम से बोलिए श्री सत्य नारायन भगवान की जै आप सभी को रक्षा बंधन और सावन पोडिमा की मंगल शुक कामनाएं भगवान भोलेनाथ और लक्ष्मी नारायन के ग्रिपा से आपकी समस्त मनों कामनाएं पुरुण हो सावन माज की पोडिमा तिथी पर आज आप सुनने वाले हैं श्री सत्य नारायन भगवान की कथा जिसके सुनने मातर से हर प्रकार की कामना पुरुण होती है तो सच्चे मन से श्री लक्ष मिनारायन का ध्यान करके इस पावन और परम कल्याणकारी कथा का श्रमण करते हैं एक समय की बात है नैमिशा रन्य दिर्थ में शौनकादी 88,000 रिशियों ने श्री सूती जी से पूछा हे प्रभु इस कल्यूग में वेद विद्यारहित मनुश्यों को प्रभु भक्ति किस प्रकार मिल सकती है तथा उनका उद्धार कैसे होगा हे मुनिश्रेष्ट कोई ऐसा तप बताईए जिससे थोड़े समय में ही पुन्य मिले और मनोवांचित फल भी मिल जाए इस प्रकार की कथा सुनने की हम इच्छा रखते हैं सर्व सास्त्रों के ग्याता स्री सूत जी बोले हे वैश्नों में पूछे आप सभी ने प्राणियों के हित की बात पूछी है इसलिए मैं एक ऐसे स्रेष्ट व्रत को आप लोगों को बताऊंगा जिसे नारत जी ने लक् घूंगते हुए मृत्यू लोक में आप पहुचे यहां उन्होंने अनेक योनियों में जन में प्राया सभी मनुष्यों को अपने कर्मों द्वारा अनेकों दुखों से पीडित देखा उनका दुख देखकर नारत जी सोचने लगे कि कैसा यत्न किया जाए जिसके करने से न परमाला पहने हुए थे स्तूती करते हुए नारत जी बोले हे भगवान आप अत्यंत शक्ती से संपन्य है मन तथा वाणी भी आपको नहीं पा सकती है निर्बुण स्वरूप स्रिष्टी के कारण भगतों के दुख को दूर करने वाले हैं आपको मेरा नमस्कार है नारत ज मृत्यू लोग में अनेक योनियों में जन्मे मनुष्य अपने कर्मों के द्वारा अनेकों दुखों से दुखी हो रहे हैं हे नात आप मुझ पर अगर दया रखते हैं तो बताईए कि वो मनुष्य थोड़ी प्रयास से ही अपने दुखों से कैसे चुटकारा पा सकते हैं भगवान श्री हरी बोले, हे नारद, मनुष्यों की भलाई के लिए तुमने बहुत अच्छी बात पूची है, जिसके करने से मनुष्य मुह से चूट जाता है, वह बात मैं तुमसे कहता हूँ, उसे सुनो. स्वर्ग लोग और मृत्यू लोग दोनों में एक दुरलब उत्तम व्रत है, जो पुन्य देने वाला है, आज प्रेम वस होकर मैं उसे तुमसे कहता हूँ, तुम ध्यान पूर्वक सुनो. श्री सत्यनारण भगवान का यह व्रत अच्छी तरह विधान पुर्वक करके मनुष्य तुरंत ही यहां सुख वोग कर मरने पर मोक्ष को प्राप्त करता है. श्री हरी के वचल सुनकर नारद जी बोले कि उस व्रत का फल क्या है और उसका विधान क्या है, यह व्रत किस ने किया था, इस व्रत को किस दिन करना चाहिए, सभी कुछ विस्तार से बताईए. नारद की बात सुनकर श्री हरी बोले दुख और सोप को दूर करने वाला यह सभी स्थानों पर विजय दिलाने वाला है मानों को भक्ति और श्रद्धा के साथ शाम को श्री सत्यनाराण की पूजा धर्म परायन होकर ब्राम्भणों और बंधुओं के साथ करनी चाहिए भक्ति भाव से ही नैवेद्य केले का फल घी, दूद और गेहूं का आटा सवाया ले गेहूं के स्थान पर साथी का आटा, शक्कर तथा गुड लेकर और सभी भक्षन योग्य पदार्थों को मिलाकर भगवान का भोग लगाए ब्राम्भणों सहित बंधु बांधुओं को भी भोजन कराएं, इसके बाद स्वयम भोजन करें भजन कीर्थन के साथ भगवान की भक्ती में लीन हो जाएं, इस तरह से सत्यनाराण भगवान का यह वरत करने पर मनुष्य की सारे इच्छाएं निश्चित रूप से पूरी होती हैं इस कलीकाल में आर्थात कलीयुग में मृत्यू लोक में मोक्ष का यही एक सरल उपाय बताया गया है भगवान श्री हरिविष्णू ने कहा यह सत्यनाराण वरत सभी प्रकार के दुखों जैसे शारेरिक दुख, मानसिक दुख, शोक आधी का समन करने वाला है और धन धान्य की वृध्धी करता है, स्वभाग अखंड करता है और संतान प्राप्ती के लिए किया जाता है कल युग में यह सबसे छोटा सा उपाय है, इस प्रकार स्री सत्यनाराण भगवान की कथा का प्रथम अध्याय समाप्त हुआ, प्रेम से बोलिए स्री सत्यनाराण भगवान की जै, सत्यनाराण वरत का दूसरा अध्याय, श्री सूत जी बोले, हे विजों, अब मैं पुनह पुर्वकाल में, जिसने इस सत्यनाराण व्रत को किया था, उसे भले भाती विस्तार पुर्वक कहूंगा, आप सब ध्यान पुर्वक सुनिए, एक समय की बात है, रमणी या काशी नगरी में कोई अत्यन्त निर्धन ब्रामवन रहता था, भूक और प्यास से व्याकूल हो तुम किसलिए प्रितिव पर भ्रह्मन करते रहते हो, हे द्विजिस्रेष्ट, यह सब बतलाओ, मैं सुनना चाहता हूँ, ब्रामवन बोला, हे प्रभो, मैं अत्यन्त दरिद्र ब्रामवन हूँ, और भिक्षा के लिए ही प्रितिव पर घूमा करता हूँ, यदि मेरी इस द रूपधारी भागवान विश्नु वही पर अंतरध्यान हो गये, व्रिद्य ब्रामवन ने जैसा कहा है, उस वर्द को अच्छी प्रकार से वैसे ही करूँगा, यह सोचते हुए उस ब्रामवन को रात में नीद भी नहीं आई, आगले दिन प्रतहकाल उठकर सत्यनारण का व्रत करूंगा ऐसा संकल्प करके वह ब्राम्हण भिक्षा के लिए चल पड़ा उस दिन ब्राम्हण को भिक्षा में बहुत साधन प्राप्थ हुआ उसी धन से उसने बंधु बाधमों के साथ भगवान सत्यनारायन का व्रत किया इस व्रत के प्रभाव से वहस्रेष्ट ब्र प्रित्वी पर जब भी कोई मनुष्य श्री सत्यनारायन का व्रत करेगा उसी समय उसके समस्त दुख नश्ठ हो जाएंगे हे ब्राम्हणों इस प्रकार भगवान नारायन ने महात्मा नारत जी से जो कुछ कहा वह मैंने सब आप लोगों से कह दिया आगे अब और क्या इस प्रित्वी पर उस ब्राम्हण से सुने हुए इस व्रत को और किस ने किया हम वह सब सुनना चाहते हैं उस व्रत पर हमारी श्रद्धा हो रही है श्री सूत जी बोले हे मुनियों प्रित्वी पर जिसने यह व्रत किया उसे आप लोग सुने एक बार वह द्विज शेष् उस ब्राम्हण को व्रत करता हुआ देखकर प्रणाम करके उससे बोला हे प्रभो आप यह क्या कर रहे हैं इसके करने से किस फलकी प्राप्ती होती है विस्तार पुर्वक मुझसे कहिए विप्रे ने कहा यह सत्यनारायन का ब्रत है जो सभी मनोर्थों को प्रदान करने वाला ह उसी के प्रभाव से मुझे यह सब महान धन धान्य आदी प्राप्त हुआ है जल पीकर तथा प्रसाद ग्रहेंड करके वह लकड हारा नगर चला गया सत्यनारायन देव के लिए मन से ऐसा सोचने लगा कि आज लकडी बेशने से जो भी धन प्राप्त होगा उसी धन से भगवान सत्यनारायन का स्रेष्ट व्रत करूँगा इस प्रकार मन में चिंतन करता हुआ लकडी को मस्तक पर रखकर वह उस सुन्दर नगर में गया जहां धन संपन्न लोग रहते थे उस दिन उसने लकडी का दुगना मुल्य प्राप्त किया इसके बाद प्रसन रिदय होकर वह पके हुए केले का फल शक्कर, घी, दूद और गेहु का चुरुन सवाया मात्रा में लेकर अपने घर आया ततपस्चात उसने अपने बंधु बाधमों को बुला कर विधे विधान से भगवान स्री सत्यनारायन का व्रत किया और इस व्रत के प्रभाव से वह पुत्र और धन आदी से संपन्न हो गया और इस लोक में अनेकों सुखों का भोग करके अंत में सत्यपूर अर्थात व्यकुंठ लोग चला गया इस प्रकार भगवान सत्यनारायन की कथा का दूसरा अध्याय समाप्त हुआ तो प्रेम से बोलिए स्री सत्यनारायन भगवान की जय सत्यनारायन व्रत की कथा का तीसरा अध्याय श्री सूत जी बोले हे स्रेश्ट मुनियों अब मैं पुनहें आगे की कथा कहूंगा आप लोग ध्यान पूर्वग सुनिए प्राचेन काल में उलका मुख नाम का एक राजा रहता था वह जीतेंद्रिय, सत्यवादी तथा अत्यंत बुधिमान था वह विद्वान राजा प्रती दिन देवाले जाता और ब्रामणों को धन देकर संतुष्ट करता था कमल के समान मुख वाली उसकी धर्मपत्नी शीला विनए एवं सौंदर्य आदि गुणों से संपन्य तथा पती परायना थी राजा एक दिन अपनी धर्मपत्नी के साथ भद्र शीला नदी के तट पर स्रिस्तत्नारायन का वरत कर रहा था उसी समय व्यापार के लिए अनेक प्रकार की पुश्कल धनरासी से समपन एक साधू नाम का बनिया वहाँ आया भद्रसीला नदी के तट पर नाव को स्थापित करके और राजा के समीप गया और राजा को उस वरत में दिक्षद देख कर विनःपुर्वक पूशने लगा साधू ने कहा हे राजन आप भगती युक्त चित्त से यह क्या कर रहे हैं कृपिया यह सब मुझे भी बताईए मैं इसे सुनना चाहता हूँ राजा बोले हे साधू पुत्र आदी की प्राप्ति की कामना से अपने बंधु बाधों के साथ मैं अतुल तेज संपन भगवान विश्णू का व्रत और पूजन कर रहा हूँ राजा की बात सुनकर साधू ने आदर पुर्वक कहा हे राजन इस विश्ण में आप मुझे सब कुछ विस्तार से बतलाईए आपके कतना नुसार मैं यह व्रत और पूजन अवश्य करूँगा मुझे भी कोई संतान नहीं है इससे अवश्य ही संतान प्राप्त होगी ऐसा विचार कर वह व्यापार से निवरित होकर आनंद पुर्वक अपने घर आया उसने अपनी भार्या से संतती प्रदान करने वाले इस सत्य व्रत को विस्तार पुर्वक बताया तथा जब मुझे संतान प्राप्त होगी तब मैं इस वरत को अवश्य करूँगा इस प्रकार उस साधू ने अपनी भार्या लीलावती से कहा एक दिन उसकी लीलावती नाम की सती साध्वी भार्या पती के साथ आनंद चित्ति से रितु कालिन धर्माचरण में प्रवित हुई और भगवान श्री शत्यनाराअर की घृपा से उसकी वह भार्या गर्भिणी हुई दस्वे महीने में उससे कन्या रतने की प्राप्ती हुई और शुकल पक्ष के चंद्रमा की भाती यानि दिन प्रति दिन वह कन्या बढ़ने लगी उस कन्या का नाम कलावती रखा गया इसके बाद एक दिन लीलावती ने अपने पती से मधुरुवाणी में कहा आप पुर्व में संकल्पित श्री सत्यनारायल के व्रत को क्यों नहीं कर रहे हैं साधु बोला हे प्रिये इसके विवाह के समय में यह व्रत करूंगा इस प्रकार अपनी पत्नी को भली भाती आस्वस्त करके वह व्यापार करने के लिए नगर की उर्चल गया इधर कन्या कलावती अपने पिता के घर में व्रिधी को प्राप्त होने लगी तदनंतर धर्मक के साधु ने नगर में सक्षियों के साथ क्रीडा करती हुई अपने कन्या को विवाह के योगे देख कर आपस में मंत्रणा करके कन्या के विवाह के लिए स्रेष्टवर की खोज करो ऐसा दूद से कहकर शीकर ही उसे भेज दिया उसकी आग्या प्राप्त करके दूद कांचन नामक नगर में गया और वहां से एक वणिक का पुत्र लेकर आया उस साधू ने उस वणिक के पुत्र को सुन्दर और गुणों से संपन देखकर अपनी जाती के लोगों तथा बंधू बाध्वों के साथ संतुष्ट चित्त होकर विधे विधान से वणिक पुत्र के साथ कन्या का विवाह कर दिया उस समय वह साधू बनिया दुरभाग्यवस भगवान का वह उत्तम व्रत करना भूल गया पुर्व संकल्प के अनुसार विवाह के समय में व्रत ना करने के कारण भगवान उस पर रुष्ट हो गये कुछ समय के पस्चाथ अपने व्यापार कर्म में कुशल वह साधू बनिया काल की प्रेरणा से अपने दामाद के साथ व्यापार के लिए समुद्र के समी पिस्तित रतनसारपुर नामक सुंदर नगर में गया और अपने श्री संपन्य दामाद के साथ वहां व्यापार करने लगा। उसके बाद में दोनों राजा चंद्रिकेतु के रमणिय नगर में गए। उसी समय भगवान श्री सत्यनारायन ने उसे भष्ट प्रतिग्य देखकर इसे दारोन, कठिन और महान दुख प्राप्थ यह श्राब दे दिया। एक दिन एक चोर राजा चंद्रिकेतु के धन को चुरा कर वहीं आया जहां दोनों वणिक स्थित थे। वह अपने पीछे दोडते हुए दूतों को देखकर भैभीत चित से धन वहीं छोड़कर शीग्रही छिप गया। इसके बाद राजा के दूत वहां आ गये जहां वह साधु वणिक था और वहां राजा के धन को देखकर वे दूत उन दोनों वणिक पुत्रों को बांध कर ले आये। और हर्स पुर्वक दोडते हुए राजा से बोले हे प्रभो हम दो चोर पकड़ कर लाए हैं। इन्हें देखकर आप आग्या दे। राजा की आग्या से दोनों शीग रही द्रड़ता पुर्वक बांध कर बिना विचार किये महान कारागार में डाल दिये गए। भगवान सत्यदेव की माया से किसी ने उन दोनों की कोई बात नहीं सुनी और राजा चंद्र केतु ने उन दोनों का धन भी ले लिया। भग की चिंता में दरदर भटकने लगी। कलावती कन्या भी भोजन के लिए इधर उधर प्रति दिन घूमने लगी। एक दिन भूख से पीडित कलावती एक ब्रामभण के घर गई। वहां जाकर उसने श्री सत्य नारायन के व्रत और पूजन को देखा। वहां बैटकर उसने तुरंत माता से कहा, हे मा, मैंने एक ब्रामभण के घर में मनोरत प्रदान करने वाला व्रत देखा है। कन्या की उस बात को सुनकर वह वडिक की भार्या व्रत को करने को उद्यत हुई। और प्रसन्न मन से उस साध्वी ने बंधु बांधों के साथ भगवान श्री सत्तना का व्रत किया, तथा इस प्रकार प्रातना की, हे भगवन आप हमारे पती एवं जामाता के अपराद को छमा करें, वे दोनों अपने घर शीक्र ही आ जाएं। इस व्रत से भगवान चत्तनारायन पुनह संतुष्ट हो गये, तथा उन्होंने निरिपच्रेष्ट चंद्रके तुम्हारा सर्वनास कर दूगा, राजा से स्वपन में ऐसा कहकर भगवान चत्तनारायन अंतरध्यान हो गये, इसके बाद प्रतहकाल राजा ने अपने सभासदों के साथ सभा में बैठकर अपना स्वपन सुनाया और कहा दोनों वणिक पुत्रों को शीग्र ही मुक्त कर राजा की ऐसी बात सुनकर वे राजपुरुस दोनों महाजनों को बंधन मुक्त करके राजा के सामने लाकर विनयपुर्वक बोले, हे महाराज, बेड़ी बंधन से मुक्त करके दोनों वणिक पुत्र लाए गये हैं, इसके बाद दोनों महाराज निरिपसरेष्ट चंद्र विकेतु को प्रणाम करके अपने पुर्वरितांत का स्मरन करते हुए भै विवल हो गये और कुछ पोल न सके राजा ने वणिक पुत्रों को देखकर आदर पुर्वक कहा आप लोगों को प्रारब्दवस यह महांदुख प्राप्थ हुआ है इस समय अब कोई भै नहीं है र उसके बाद राजा ने पुनह उनसे कहा हे साधो अब आप अपने घर को जाएं राजा को प्रणाम करके दोनों महावैश्यों ने अपने घर की ओर प्रस्थान किया इस प्रकार स्री सत्यनारायन भगवान की कथा का तीसरा अध्याय समाप्थ हुआ तो प्रेम से बोलिए स् स्री सूती जी बोले साधो बनिया मंगला चरण करके और ब्रामभणों को धन देकर अपने नगर के लिए चल पड़ा साधो के कुछ दूर जाने पर भगवान सत्यनारायन ने उसकी सत्यता की परिक्षा लेने की जिग्यासा से पूछा साधो तुम्हारी नाव में क्या भरा हैं ऐसी निश्ठूर वाणी सुनकर सत्तनारायन वेशधारी स्री दंडी बोले तुम्हारी बात सच हो जाए ऐसा कहकर दंडी सन्यासी का रूप धारन किये हुए भगवान कुछ दूर जाकर समुद्र के समीप बैठ गए दंडी के चले जाने पर नित्यक्रिया से निवित ह होकर उत्री हुई अर्थात जल में उपर की और उठी हुई नौका को देखकर साधू अत्यंत आश्चरे में पढ़ गया और नाव में लता और पत्ते आधी देखकर मुर्चित होकर प्रित्वी पर गिर पड़ा सचेत होने पर वनिक पुत्र चिंतित हो गया तब उसके दा दामाद की बात सुनकर साधू बनिया उनके पास गया और वहां दंडी को देखकर उसने भक्ती पुर्वक उन्हें प्रणाम किया तथा आधर पुर्वक कहने लगा आपके सम्मुख मैंने जो कुछ कहा है वह असत्य भासन रूप अपराद किया है आप मेरे उस अपराद को छमा करें ऐसा कहकर बारम बार प्रणाम करके वह महान शोक से व्याकुल हो गया दंडी ने उसे रोता हुआ देखकर कहा हे मुर्ख रो मत मेरी बात सुनो मेरी पूजा से उदासीन होने के कारण तथा मेरी आज्या से ही तुम्हें बारम बार दुख प्राप्थ हुआ है फिर मैं मुर्ख आपकी माया से मोहित होने के कारण कैसे जान सकता हूँ आप प्रसंद हुए मैं आपकी शरण में आया हूँ मेरा जो नौका में स्थित पूरा धन था उसकी आप रक्षा कीजिए उस बनिया की भक्ति युक्त बाणी सुनकर भगवान जनार्दन दर्ध्यान हो गये उसके बाद वह साधू अपनी नौका में चढ़ा और उसे धन धाने से परिपूर्ण देखकर भगवान सत्यदेव की क्रिपा से हमारा मनोरत सफल हो गया ऐसा कहकर स्वजनों के साथ उसने भगवान की विधिवत पूजा की भगवान स्री सत्यनार्यान क क्रिपा से वह आनंद से परिपूर्ण हो गया और नाव को प्रेतन पुरुवक संभाल कर उसने अपने देश के लिए प्रस्थान किया साधू बनिया ने अपने दामाद से कहा वह देखो मेरी रतन पुरी नगरी दिखाई दे रही है इसके बाद उसने अपने धन के रक्ष बात कही सेट जी अपने दामाद तथा बंधु वर्गों के साथ बहुत सारे धन धाने से संपन्न होकर नगर के निकट पधार गये हैं दूत के मुख से यह बात सुनकर वह अति आनंदित हो गई और उस साध्वी ने श्री सत्यनारायन की पूजा करके अपनी पुत्री से कह मैं साधू के दर्शन के लिए जा रही हूँ तुम शीग्र आओ माता के ऐसा वचन सुनकर व्रत को समाप्त करके प्रसाद का परिद्याग करके वह कलावती भी अपने पती का दर्शन करने के लिए चल पड़ी इससे भगवान सत्यनारायन रुष्ट हो गये और उन्होंने उसके पती को तथा नौका को धन के साथ हरण करके जल में डुबो दिया इसके बाद कलावती कन्या अपने पती को ना देखकर महान शोक से रुदन करती हुई प्रिथिव पर गिर पड़ी नाव का अदर्शन तथा कन्या को अत्यंत दुखी देखकर भैभीत मन से साधू ब नौका के साथ यह कैसे अलक्षित हो गया नजाने किस देवता की उपेक्षा से वह नौका हरण कर ली गई अत्वा स्री सत्य नारायन का महात्में कौन जान सकता है ऐसा कहकर वह स्वजणों के साथ विलाप करने लगी और कलावती कन्या को गोध में लेकर रोने लगी कलाव सोक संतप्त हो गया और सोचने लगा या तो भगवान सत्यनाराण नहीं अपरण किया है अत्वा हम सभी भगवान सत्यदेव की माया से मोहित हो गये हैं अपनी धन शक्ती के अनुसार मैं श्री भगवान सत्यनाराण की पूजा करूँगा सभी को बुला कर इस प्रकार कहकर उसने अपने मन में इक्षा प्रकट की और बारंबार भगवान सत्यदेव को दंडवत प्रणाम किया इससे दीनों के परिपालक भगवान सत्यदेव प्र तो हे साधु बनिया, तुम्हारी पुत्री पती को प्राप्त करेगी, इसमें कोई संसे नहीं है। कन्या कलावती भी आकाश मंडल से ऐसी वाणी सुनकर शीग्रही घर गई, उसने प्रसाद ग्रहन किया, पुनह आकर स्वचनों तथा अपने पती को देखा। तब कलावती कन्या ने अपने पिता से कहा, अब तो घर चलें, विलंब क्यों कर रहे हैं। पाच्वा अथ्याय पुजन के बाद सभी गोपगण भगवान का प्रसाद राजा के समीब रखकर वहां से लोट आए। और इच्छा नुसार उन सभी ने भगवान का प्रसाद ग्रहण किया। इधर राजा को प्रसाद का परिद्याक करने से बहुत दुप्राप्त हुआ। उसका संपुर्ण धन, धान्य एवं सभी सौ पुत्र नश्ट हो गए। राजा ने मन में यह निश्चय किया कि अवश्य ही भगवान सत्यनारायन ने हमारा नाश्ट किया है। इसलिए मुझे वहाँ जाना चाहिए, वहाँ स्री सत्यनारायन भगवान का पूजन हो रहा था। ऐसा मन में निश्चय करके वह राजा गोपगड़ों के समीप गया। और उसने गोपगड़ों के साथ भगती श्रद्धा से युक्त होकर विति विधान पुर्वक भगवान सत्यदेव की पूजा की। भगवान सत्यदेव की क्रिपा से वहपुना धन और पुत्रों से संपन्न हो गया। तथा इस लोग में सभी सुखों का भोग करके अंत में सत्यपूर वैकुंठ लोग को प्राप्त हुआ। स्री सूती जी कहते हैं जो व्यक्ति इस परम दुरलब स्री सत्यनाराण वरत को करता है और पुन्यमई तथा फल प्रदाइनी भगवान की कथा को भगती युक्त होकर सुनता है। उसे भगवान सत्य नारायन की क्रिपा से धन धान्य आदी की प्राप्ती होती है, दरिद्र भी धनवान हो जाता है, बंधन में पड़ा हुआ, बंधनों से मुक्त हो जाता है, डरा हुआ व्यक्ति भय मुक्त हो जाता है, यह सत्य बात है, इसमें कोई संसय नहीं है, इस लोग के मनुसिस सभी दुखों से मुक्ध हो जाता है कलियुग में तो भगवान सत्यदेव की पूजा विशेश फल परदान करने वाली है है मुनिश्वरों पुर्वलोक में जिन लोगों ने भगवान सत्यनारायन का वृत किया था उसके अगले जन्म का वृतांत कहता हूं आप ल लकड हारा भील गुहों का राजा हुआ और अगले जन्मे में उसने भगवान श्री राम की सेवा करके मोक्ष को प्राप्त किया। महाराज उलका मुख दूसरे जन्मे में राजा दशरत हुए जिन्होंने श्री रंगनाथ जी की पूजा करके अंत में वैकुंठ लोग को प्राप्त किया। इसी प्रकार धार्मिक और सत्यवरती साधु पिछले जन्मे के सत्यवरत के प्रभाव से दूसरे जन्मे में मोर्धवज नामक राजा हुआ। उसने आरे से चीर कर अपने पुत्र की आधी दे भगवान विश्नु को अर्पित करके मोक्ष को प्राप्त किया। महाराजा तुंग ध्वज जन्मांतर में स्वायंभू मनु हुए और भगवत संबंधिन संपुर्ण कारियों का अनुष्ठान करके व्यकूंठ लोग को प्राप्त हुए। जो गोप गण थे वे सब जन्म जन्मांतर में व्रज मंडल में निवास करने वाले गोप हुए। और सभी राक्षसों का संगहार करके उन्होंने भी भगवान का शाश्वत धाम गो लोग प्राप्त किया। इस प्रकार श्री सकंद पुराण के अंतरगत रेवा खंड में श्री सत्यनारायन व्रत कथा का यह पांचवा अध्याय पुर्ण हुआ। तो प्रेमजी बोलिए श्री सत्यनारायन भगवान कीजै। श्री लक्षमी नारायन कीजै। जय जय श्री क्रिष्णा, जय श्री राधे!